नमस्कार डियर स्टूडेंट्स, आज के वीडियो लेक्चर में हम यूनिट ऑफ कंसंट्रेशन मतलब सांद्रता की इकाइयों के बारे में पढ़ेंगे। ये यूनिट थर्ड का टॉपिक है तथा ये केमिस्ट्री में बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि सांद्रता की कौन-कौन सी इकाइयाँ हैं और इनको हम कैसे निकालते हैं। और ये केमिस्ट्री में और एक्सपेरिमेंट्स में, प्रैक्टिकल्स में भी ये यूनिट बहुत काम आती हैं। तो आज हम इन्हीं इकाइयों का अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि कौन-कौन सी यूनिट होती हैं कंसंट्रेशन की, सांद्रता को निकालने के लिए कौन-कौन सी इकाइयाँ हैं। पहली है ग्राम पर लीटर, दूसरी है Molarity जिसे हम हिंदी में बोलेंगे मोलरता, तीसरी है Normality जिसे बोलेंगे नॉर्मलता, चौथी है Molality जिसे बोलेंगे मोललता, और पांचवी है Formality जिसे बोलेंगे फॉर्मलता, और एक यूनिट और है PPM, पार्ट पर मिलियन। ये यूनिट भी केमिस्ट्री में बहुत यूज में होती हैं, जहाँ हमें पानी की हार्डनेस निकालनी हो, वाटर हार्डनेस के लिए, या एनवायरनमेंट में पॉल्यूटेंट कितनी मात्रा में है, तो उनको बताने के लिए हम PPM जो इकाई है उसका इस्तेमाल करते हैं। तो आज हम इन सभी यूनिट के फॉर्मूले क्या हैं और इन्हें कैसे ज्ञात किया जाता है उसका अध्ययन करेंगे। सबसे पहले है ग्राम पर लीटर। ग्राम पर लीटर में ग्राम पर लीटर यूनिट को निकालने के लिए फॉर्मूला हमारे पास है, पदार्थ की हम ग्राम में मात्रा और उसको विलयन के आयतन से डिवाइड कर देंगे, मतलब पदार्थ की ग्राम में मात्रा बटे विलयन का आयतन लीटर में। तो यहाँ हमारा हमें जो भी अमाउंट दिया हो, होगा सॉल्यूट का, उसको हम ग्राम में कन्वर्ट करेंगे। अगर मिलीग्राम में है तो उसे ग्राम में कन्वर्ट कर लेंगे, अगर केजी में है तो उसे भी ग्राम में कन्वर्ट कर लेंगे। और जो हम आयतन लेंगे वो लीटर में होगा, इसलिए अगर एमएल में दिया है, मिलीलीटर में दिया है तो हम उसे लीटर में कन्वर्ट करेंगे, राइट। तो ग्राम पर लीटर में सांद्रता निकालने के लिए सीधा सा हमारे पास फॉर्मूला है, पदार्थ की ग्राम में मात्रा अपॉन विलयन का आयतन लीटर में, amount in gram of sub in gram of substance upon volume in litre. Second unit है हमारे पास मोलरता, Molarity, जिसको हम कैपिटल एम से शो करते हैं Molarity को। Molarity क्या है? Number, number of moles of a solute in one litre solution, कि मतलब एक लीटर विलयन में जितने मोल सॉल्यूट के होंगे वो उसकी Molarity कहलाएगी, राइट। तो Molarity होगी मोल, मोल पर लीटर।
मतलब पदार्थ के एक लीटर में कितने मोल हैं वो उसकी सांद्रता Molarity में हो जाएगी। और मोल को हम कैसे निकालते हैं? पदार्थ का ग्राम में अमाउंट जो है ग्राम में मात्रा डिवाइडेड बाय मॉलिक्यूलर वेट, उससे मोल निकल जाएगा। इस तरीके से Molarity की सांद Molarity कैसे निकलेगी? Molarity is equal to mole per litre और is equal to amount in gram substance divided by molecular weight of substance into one upon V आयतन। आयतन या लीटर मिलेंगे। तो Molarity हो गई, मोलरता हो गई पदार्थ की ग्राम में मात्रा बटा पदार्थ का अणुभार गुणा वन अपॉन आयतन, और यहाँ आयतन हमने लीटर में लिया। तो इस तरीके से हम मोलरता निकाल लेंगे। फिर तीसरी इकाई है हमारे पास Normality, नॉर्मलता। इसको हम कैपिटल एन से शो करते हैं। नॉर्मलता क्या है? Number of gram equivalent of a solute in one litre solution, कि एक लीटर विलयन में कितने ग्राम इक्विवेलेंट सॉल्यूट है, एक लीटर विलयन में कितने ग्राम तुल्यांक विलय पदार्थ घुला हुआ है, वो नॉर्मलता हो गई। तो Normality का फॉर्मूला होगा amount of solute in gram divided by equivalent weight into one upon V. V यहाँ पे आयतन है, वो लीटर में है, राइट। तो हमें जो जिसमें इकाई में पदार्थ की मात्रा दी गई है उसको हम ग्राम में कन्वर्ट करेंगे, और जो आयतन है वो भी किसी भी यूनिट में, चाहे एम एल में दो या सेंटीमीटर क्यूब में दो, उसको हम लीटर में कन्वर्ट करेंगे। यदि हमें एम एल में दे देते हैं आयतन तो फॉर्मूला आ जाएगा amount in gram divided by equivalent weight into one thousand divided by V आयतन एम एल में। तो यहाँ पे मिलीलीटर में आयतन होगा। तो लीटर के लिए जो फॉर्मूला होगा उसमें अगर हम मल्टीप्लाई बाय थाउजेंड कर देंगे तो वो मिलीलीटर के लिए फॉर्मूला हो जाएगा। तो नॉर्मलता पदार्थ की क्या हुई? पदार्थ की मात्रा ग्राम में अपॉन पदार्थ का तुल्यांकी भार गुणा वन अपॉन आयतन भी लीटर में, राइट। ये तीसरी इकाई हो गई। चौथी इकाई हो गई मोललता, Molality. मोलरता और मोले, मोललता में फ़र्क ये है, वहाँ पे आर आई टी वाई थी, वो मोलरता था, ये मोललता है, L I T Y, molality. तो यहाँ number of moles of solute, मतलब सॉल्यूट के mole in one K G of solvent. यहाँ सॉल्वेंट हम लीटर में नहीं लेते, यहाँ सॉल्वेंट हम मास में लेते हैं, किलोग्राम, किलोग्राम में लेते हैं। तो number of mole of solute in one kilogram solvent. तो Molality हो गए, molality is equal to amount in gram divided by molecular weight into one upon solvent in KG.
मोललता इक्वल टू हो गया पदार्थ की ग्राम में मात्रा डिवाइडेड बाय पदार्थ का अणुभार गुणा वन अपॉन विलायक की मात्रा इन केजी। यहाँ विलायक की मात्रा केजी में होगी, किलोग्राम में। तो ये हो गई मोललता। इस तरीके से हम पदार्थ की मोललता निकाल लेते हैं। अब है Formality. Formality है number of gram formula mass of a solute in one one litre solution. मतलब है ना, पदार्थ का जो फॉर्मूला मास है उसका कितना ग्राम एक लीटर सॉल्यूशन में घुला हुआ है वो उसका Formality हो जाएगी। तो Formality निकालने के लिए फॉर्मूला हो गया amount in gram of substance divided by formula weight of substance multiply by one upon V in litre. तो फॉर्मलता हो गई पदार्थ के ग्राम में मात्रा भाग अणुसूत्र भाग अणुसूत्र भार पदार्थ का गुणा वन अपॉन आयतन, यहाँ आयतन लीटर में लेंगे। ठीक है, छठी यूनिट हमारे पास है PPM, part per million. Part per million में सांद्रता निकालने के लिए हम mass of solute in milligram, मतलब सोल्यूट के द्रव्यमान को हम मिलीग्राम में लेंगे और उसको वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, सॉल्यूशन के आयतन से भाग देंगे और ये लीटर में होगा। तो PPM में सांद्रता हो गई पदार्थ की मात्रा या विलय की मात्रा मिलीग्राम में डिवाइडेड बाय आयतन लीटर में। तो हमारे पास जिस भी यूनिट में सॉल्यूट होगा, किलोग्राम में ग्राम में, उसको हम मिलीग्राम में कन्वर्ट करेंगे और आयतन को हम लीटर में कन्वर्ट करेंगे। तो और इस तरीके से हम PPM पार्ट पर मिलियन सांद्रता निकाल लेंगे। अब है Normality और Molarity के बीच रिलेशन, क्या मतलब नॉर्मलता और मोलरता के बीच क्या रिलेशन है। तो हमने पढ़ा था कि Normality में पदार्थ का आ, मात्रा, पदार्थ की मात्रा ग्राम में अपॉन पदार्थ का तुल्यांकी भार, राइट। और Molarity में हमने लिया था पदार्थ की मात्रा ग्राम में अपॉन पदार्थ का अणुभार। तो Normality और Molarity में रिलेशन क्या हो जाएगा, Normality equal to Molarity जो होगी मोलरता गुना बेसिसिटी। अगर क्षार है हमारे, एसिड है हमारे पास, अम्ल है, तो अम्ल के लिए नॉर्मलता और मोलरता में रिलेशन हो गया normality equal to molarity into basicity, मतलब क्षारकता। इसी तरीके से किसी क्षार के लिए नॉर्मलता और मोलरता में रिलेशन हुआ normality equal to molarity into acidity, मतलब मोलरता इंटू अम्लता, उसको अम्लता से गुणा कर देंगे और अम्ल के लिए क्षारकता से गुणा करके मोलरता को हम नॉर्मलता निकाल लेंगे। तो ये सिंपल रिलेशन हो गया Normality और Molarity के बीच।
अब है कुछ क्वेश्चंस, सांद्रता की इकाइयों पे कुछ क्वेश्चंस हैं जिन्हें हम सोल्व सोल्व कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, यदि चार ग्राम NaOH को 100 सेंटीमीटर क्यूब विलयन में विलय किया जाए तो इस विलयन की मोलरता व नॉर्मलता की गणना कीजिए। ये जो क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है, तो आप इन्हें ध्यान से देखिएगा। NaOH है हमारे पास चार ग्राम और विलयन है जिसका आयतन दिया गया है सौ सेंटीमीटर क्यूब। अब सांद्रता हमें निकालनी है मोलरता और नॉर्मलता में, तो पहले हम मोलरता में निकालते हैं। मोलरता का फॉर्मूला हमारे पास है, मोलरता इक्वल टू पदार्थ की ग्राम में मात्रा बटे पदार्थ का अणुभार गुणा वन अपॉन आयतन वी लीटर में, राइट। तो यहाँ हमें, हमारे पास पदार्थ क्या है, NaOH, सोडियम हाइड्रोक्साइड, और इसकी मात्रा ग्राम में दी हुई है हमारे पास कितनी, चार ग्राम। फिर है पदार्थ का अणुभार, मतलब हमें सोडियम हाइड्रोक्साइड का अणुभार निकालना होगा, तो सोडियम हाइड्रोक्साइड का अणुभार हो गया तेईस प्लस सोलह प्लस वन, चालीस ग्राम, राइट। अब है आयतन, वन अपॉन आयतन, और आयतन दिया है सौ सेंटीमीटर क्यूब, पर हमें आयतन किस में चाहिए, लीटर में, तो हम आयतन को लीटर में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। तो सेंटीमीटर क्यूब को लीटर में कन्वर्ट करने के लिए इसे वन थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे, राइट, क्योंकि है ना एक लीटर में एक हज़ार सेंटीमीटर क्यूब होता है और एक सेंटीमीटर क्यूब में tens to power minus three litre होते हैं, तो हम आयतन को सेंटीमीटर क्यूब को थाउजेंड से डिवाइड करेंगे और ये आयतन आ जाएगा लीटर में हमारे पास पॉइंट वन लीटर। ये साइड में कुछ यूनिट वो इकाइयाँ जो लीटर मिलीलीटर इसके आपस में कन्वर्जन के रिलेशन दे रखे हैं। एक लीटर में एक हज़ार मिलीलीटर है, एक मिलीलीटर में एक सेंटीमीटर क्यूब होता है, एक मिलीलीटर एक सेंटीमीटर क्यूब के बराबर होता है, एक लीटर में एक हज़ार सेंटीमीटर क्यूब होगा, राइट, और एक मिलीलीटर में tens to power minus three litre होते हैं और एक centimetre cube tens to power minus three litre के बराबर होता है। एक किलोग्राम में एक हज़ार ग्राम होता है और एक ग्राम है वो एक हज़ार मिलीग्राम के बराबर होता है और एक milligram tens to power minus three gram के बीच होता है। तो ये रिलेशन है कि यदि हमें लीटर को मिलीलीटर में कन्वर्ट करना है तो लीटर को हम थाउजेंड से गुणा कर देंगे। यदि एम एल को सेंटीमीटर क्यूब में कन्वर्ट करना है तो एक एम एल बराबर एक सेंटीमीटर क्यूब होता है, तो वो सीधा कन्वर्ट हो जाएगा। यदि लीटर को सेंटीमीटर क्यूब में कन्वर्ट करना है तो हम उसको वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे। यदि मिलीलीटर को लीटर में कन्वर्ट करना है तो उसको हम tens to power minus three से मल्टीप्लाई करेंगे। और यदि सेंटीमीटर क्यूब को लीटर में कन्वर्ट करना है तो उसको भी हम tens to power minus three से मल्टीप्लाई करेंगे। ऐसे किलोग्राम को ग्राम में कन्वर्ट करना है तो उसे हज़ार से इंटू करेंगे और एक ग्राम को मिलीग्राम में कन्वर्ट करना है तो उसको वन उसको भी वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे। और एक मिलीग्राम को हमें ग्राम में कन्वर्ट करना है तो उसे tens to power minus three से मल्टीप्लाई करेंगे। तो ये हमारे पास रिलेशन है और इनको आपस में हम कैसे कन्वर्ट करेंगे तो ये हम नियम है उसके लिए। अब ये हमारे पास आ गया, पदार्थ की मात्रा आ गई इस क्वेश्चन के अंदर चार ग्राम, एन का भार आ गया चालीस, आयतन हो गया सौ सेंटीमीटर क्यूब है, इसे लीटर में कन्वर्ट करेंगे तो सेंटीमीटर is equal to होता है tens to power minus three litre, तो सौ गुना tens to power minus three करेंगे तो पॉइंट वन लीटर आ जाएगा। और अब इन वैल्यू को हम फॉर्मूले में रखते हैं तो ये हमारे पास आ गया four divided by forty into one upon point one, तो ये कट जाएंगे और हमारे पास वन मोलर सांद्रता आ गई। तो इस सॉल्यूशन की सांद्रता हो गई वन मोलर Molarity में। अब हम निकालते हैं इसकी सांद्रता नॉर्मलता में, Normality में। Normality का फॉर्मूला है पदार्थ की ग्राम में मात्रा डिवाइडेड बाई तुल्यांकी भार इंटू वन अपॉन आयतन लीटर में। तो यहाँ पे तुल्यांकी भार एन का तुल्यांकी भार कैसे निकालते हैं? तुल्यांकी भार का हमने देखा था अणुभार बटे अम्लता। एन क्षार है तो इसको हम अम्ल से डिवाइड करेंगे तो तुल्यांकी भार हो गया अणुभार बटे अम्लता, और अम्लता एन में जितने ओ OH होंगे वो उसकी अम्लता होगी। तो एन में हमारे पास कितने ओ OH है? एक, तो ये इसकी एक अम्लता होगी। तो अणुभार चालीस बटे अम्लता वन, चालीस ग्राम, इसलिए एन का तुल्यांक भार भी चालीस ग्राम आया अणुभार के बराबर ही, क्योंकि यहाँ इसकी अम्लता एक है। ये हम पहले अपने प्रीवियस लेक्चर में बता चुके हैं, जहाँ हमने इक्विवेलेंट वेट, मॉलिक्यूलर वेट और एटॉमिक वेट का डिस्कशन किया था। उस लेक्चर में हमने ये बताया था कि तुल्यांकी भार कैसे निकाला जाता है। तो क्षार का तुल्यांकी भार अणुभार बटा अम्लता, अणुभार एन का चालीस, अम्लता यहाँ पे एक है क्योंकि एन में एक ओ एच आयन है तो अम्लता एक हो गई, तो चालीस बटा वन चालीस हो गया। अब इस, इन, इस वैल्यू को हम फॉर्मूला में पुट कर देते हैं तो ये हमारे पास आंसर आया वन नॉर्मल। तो ये वन Normality का सॉल्यूशन हुआ, राइट। इस तरीके से हमने मोलरता और नॉर्मलता निकाल ली। सेकंड क्वेश्चन है हमारे पास 49 ग्राम H two S O four को हंड्रेड एम एल जलीय विलयन में घोला गया है। मतलब 49 ग्राम H two S O four hundred M L जलीय विलयन में उपस्थित है। अब इस विलयन की सांद्रता हमें ग्राम पर लीटर में, Molarity में, Normality में ज्ञात करनी है। तो पहले हम सबसे पहले ग्राम पर लीटर में सांद्रता निकालते हैं। ग्राम पर लीटर के लिए सिंपल रिलेशन है, gram per litre is equal to amount in gram और वॉल्यूम इन लीटर।
तो पदार्थ का अमाउंट दिया हुआ है, पदार्थ हमारे पास क्या है H two S O four, इसका अमाउंट क्या है फोर्टी नाइन ग्राम क्वेश्चन में दिया हुआ है। वॉल्यूम हमारे पास हंड्रेड एम एल दिया है, पर हमें वॉल्यूम आयतन किसमें चाहिए, लीटर में। तो एम एल को लीटर में करने के लिए hundred divided by one thousand या hundred multiply by tens to power minus three, तो ये आ जाएगा पॉइंट वन लीटर। ये वैल्यू हम फॉर्मूले में पुट करेंगे, forty nine divided by point one, तो यह आ गया फोर नाइन्टी ग्राम पर लीटर सांद्रता इन ग्राम पर लीटर में। तो ये कंसंट्रेशन हो गई ग्राम पर लीटर में। अब हम कंसंट्रेशन निकालते हैं Molarity में। Molarity, मोलरता का फॉर्मूला है amount in gram of substance divided by molecular weight of substance H two S O four into one upon V volume in litre. अब हमारे पास molecular weight H two S O four का हमें चाहिए होगा, तो हम निकाल लेते हैं। Molecular weight H two S O four का हो गया टू हाइड्रोजन का, बत्तीस सल्फर का और सिक्सटी फोर फोर ऑक्सीजन का हो गया। तो ये टोटल वेट हो गया नाइन्टी एट, ये H two S O four का मोलिकुलर वेट हो गया। तो अमाउंट हमें दे रखा है forty nine divided by molecular weight H two S O four का ninety eight into one upon V आयतन। आयतन लीटर में हमने ऊपर ही कन्वर्ट कर लिया था, पॉइंट वन लीटर आया, सौ M L is equal to point one litre. तो पॉइंट वन से डिवाइड किया तो फोर्टी नाइन टू ज़ार नाइन्टी एट होते हैं, तो ये वन अपॉन टू हो गया और ये पॉइंट वन पॉइंट हटा तो ऊपर टेन चला गया, ten by two five molar. तो ये इसकी Molarity में सांद्रता आ गई फाइव, तो ये फाइव मोलर सॉल्यूशन है। ऐसे ही Normality में निकालते हैं। Normality में पदार्थ की ग्राम में मात्रा अपॉन पदार्थ का तुल्यांकी भार इंटू आयतन वन अपॉन आयतन लीटर में। तो H two S O four का तुल्यांकी भार हम निकाल लेंगे। H two S O four का अनुभार कितना है नाइन्टी एट, जो हमने लास्ट पिछली स्लाइड में निकाला था, और डिवाइडेड बाई इसकी क्षारकता। H two S O four की क्षारकता क्या हो गई, दो हाइड्रोजन है इसमें, H two S O four में सल्फ्यूरिक एसिड में दो हाइड्रोजन है, तो इसकी क्षारकता टू हो गई। तो अनुभार बटे क्षारकता ninety eight by divided by two, forty nine gram. तो H two S O four का तुल्यांकी भार हो गया फोर्टी नाइन ग्राम। अब इन वैल्यू, इन सारी वैल्यूज़ को हम फॉर्मूला में पुट कर देते हैं। तो Normality इक्वल टू होगा फोर्टी नाइन ग्राम पदार्थ की मात्रा फोर्टी नाइन ग्राम दी हुई है क्वेश्चन के अंदर, अपॉन तुल्यांकी भार हमने निकाला ही है forty nine into one upon आयतन लीटर में पॉइंट वन लीटर वो हमने कन्वर्ट कर ही लिया था। तो ये आ गया टेन नॉर्मल। तो ये सॉल्यूशन की सांद्रता हो गई Normality में दस, तो ये दस नॉर्मल सॉल्यूशन हो गए टेन नॉर्मल।
अब इसको Normality निकालने का दूसरा मेथड है। जब हमने Molarity निकाली तो हमने रिलेशन पढ़ा था अम्ल के लिए, मतलब किसी एसिड के लिए Normality और Molarity में रिलेशन है। Normality equal to molarity into basicity of acid, यानी मोलरता इंटू क्षारकता, अम्ल की क्षारकता। Molarity हमने पहले निकाल ली थी इसी क्वेश्चन में, Molarity पाँच आई थी, पाँच गुणा basicity of H two S O four, H two S O four की बेसिसिटी टू है, इसमें दो हाइड्रोजन है, तो five into two ten normal. तो हम सीधा भी निकाल सकते हैं, मोलरता से सीधा नॉर्मलता निकाल सकते हैं, नॉर्मलता से सीधी मोलरता निकाल सकते हैं, ये इस रिलेशन से नॉर्मलता इक्वल टू मोलरता इंटू क्षारकता, और यदि बेस होगा तो मोलर मोलरता इंटू अम्लता हो जाएगा। और तो ये हमारे पास दो तरीके हो, हो गए Normality निकालने के लिए, राइट। तो ये क्वेश्चन सोल्व हो गया। अब है थर्ड क्वेश्चन हमारे पास, एट ग्राम विलय सोल्यूट टेन लीटर विलयन में घुलनशील है, राइट। तो सांद्रता हमें PPM में ज्ञात करनी है इस क्वेश्चन के अंदर। तो PPM के लिए फॉर्मूला है mass of solute in milligram divided by volume of solution litre, मतलब विलय की मात्रा मिलीग्राम में अपॉन विलयन की मात्रा लीटर में। विलय की मात्रा दी हुई है आठ ग्राम, इसको हम पहले किसमें कन्वर्ट करेंगे, मिलीग्राम में, तो मल्टीप्लाई बाय थाउजेंड कर देंगे तो ये मिलीग्राम में कन्वर्ट हो जाएगा। तो eight into thousand eight thousand milligram हो गए। तो PPM में सांद्रता हो गई एट थाउजेंड बट आयतन लीटर में ही दिया हुआ है टेन होगी एट हंड्रेड PPM, तो ये PPM में सांद्रता निकल गई, राइट। अब है ये फोर्थ क्वेश्चन, इसमें हमें Molarity में सांद्रता पहले ही दे रखी है। सोडियम बाइकार्बोनेट का एम बाई ट्वेंटी का सॉल्यूशन है, मतलब इसकी Molarity वन बाई ट्वेंटी हो गई, एम बाई ट्वेंटी का टू फिफ्टी विलियन बनाने के लिए कितने सोडियम कार्बोनेट की मात्रा चाहिए। ये हमारा क्वेश्चन है कि calculate the quantity of sodium carbonate required to prepare two fifty M L of M by twenty solution. मतलब हमें सांद्रता Molarity में दे रखी है, विलयन का हमें आयतन दे रखा है कि हमें टू फिफ्टी एम एल का विलयन बनाना है, सॉल्यूशन बनाना है, पर उसके लिए हमें कितना सोडियम कार्बोनेट चाहिए। तो यहाँ हमें क्या चाहिए होगा, पदार्थ की मात्रा। तो Molarity है दे रखी है, तो Molarity का फॉर्मूला क्या है, Molarity इक्वल टू पदार्थ की ग्राम में मात्रा अपॉन पदार्थ का अणुभार गुना आयतन वन बटे आयतन इंटू लीटर में। तो यहाँ हमें क्या निकालना है, पदार्थ की मात्रा निकालनी है। तो ये फॉर्मूला बन गया Molarity, पदार्थ का अणुभार ऊपर चला गया और आयतन भी ऊपर चला गया, तो फॉर्मूला हो गया पदार्थ की मात्रा इक्वल टू Molarity इंटू अणुभार इंटू आयतन। Molarity दे रखी है one by twenty, M by twenty हो गए तो मतलब Molarity हो गई वन बाई ट्वेंटी गुना अणुभार।
पदार्थ का अणुभार, और पदार्थ हमारे पास क्या है, सोडियम कार्बोनेट। सोडियम कार्बोनेट का अणुभार हम निकाल लेते हैं। देखो ये साइड में निकाल रखा है सोडियम कार्बोनेट का अणुभार। सोडियम के एक अणु का, एक परमाणु का भार होता है तेईस, राइट। तो दो सोडियम के अणु है, वो परमाणु है, तो तेईस इंटू टू छियालीस प्लस कार्बन का बारह और तीन ऑक्सीजन के हैं, तो ऑक्सीजन के एक एटम का होता है सोलह, तीन का हो गया अड़तालीस, तो टोटल ये हो गया छियालीस प्लस बारह प्लस अड़तालीस, छियालीस plus sixty one zero six, एक सौ छः ग्राम। तो sodium carbonate N A two C O three का अणुभार हो गया एक सौ छः, राइट। Molarity दे ही रखी है वन बाई ट्वेंटी, आयतन टू फिफ्टी एम एल दे रखा है, पर हमें सूत्र के अंदर, फॉर्मूले के अंदर हमें आयतन चाहिए लीटर में, तो two fifty divided by one thousand करो या टू फिफ्टी गुणा tens to power minus three करेंगे तो ये लीटर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये हो गया point two five zero litre. तो ये हम फॉर्मूले में लिख देंगे पदार्थ की मात्रा is equal to Molarity गुणा अणुभार गुणा आयतन। Molarity वन बाई ट्वेंटी गुणा अणुभार एक सौ छः, आयतन पॉइंट टू फाइव जीरो। जब इनको मल्टीप्लाई किया तो वो हमारे पास आया one point three two five gram. तो मतलब हमें इस सॉल्यूशन को बनाने के लिए one point three two five gram sodium bicarbonate की आवश्यकता होगी। तो क्वेश्चन उल्टा भी पूछा जा सकता है, हमें सांद्रता देंगे और पदार्थ की मात्रा पूछ सकते हैं, राइट। हमें पदार्थ की मात्रा भी दे सकते हैं, सांद्रता Molarity में भी दे सकते हैं, Normality में भी दे सकते हैं और आयतन भी पूछ सकते हैं कि कितना आयतन है विलयन का। तो ये फॉर्मूले में जो भी चीज़ें इनमें से किसी कुछ भी पूछा जा सकता है एग्जाम के अंदर। तो हमें ये फॉर्मूले याद करने पड़ेंगे, Normality, Molarity, Molality, Molality भी Molarity की तरह ही है, बस वहाँ आयतन लीटर में ना होके जो सॉल्यूशन है वो किलोग्राम में होगा, राइट। Thank you. तो ये इस वीडियो लेक्चर में हमने कंसंट्रेशन की यूनिट पढ़ी और इनकी आप प्रैक्टिस करना, ये एग्जाम के हिसाब से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। धन्यवाद।